आपके बहुती काम आएगी यह किचन स्पेशल आसान टिप्स जब भी हम किचन में काम कट्टे हैं तो अक्सर कई परिशानिया ऐसी होती है जिनका सामना हमको करना पड़ता है हमारी छोटी छोटी लापरवाईयां ही हमारी किचन की परिशानियों का बड़ा कारण बन जाती है इतना ही नहीं कई बार तो हमको इन परिशानियों से दो-چार होना पड़ता है जिन में सारा दिन लग जाता है आज हम आपको बताने डा रहे हैं कुछ ऐसे टिप्स जो की आपकी किचन से जुड़ी कई परेशानियों का हल तुरंत करने में मददगार सावित होंगी आईए जानते हैं कुछ कुकिंग टिप्स के बारे में जो हमको परेशानियों से बचाएगी रसोई में पेपर नेपकिन का डिबबा हमेशा रखें कपड़े का इस्तिमाल भी करें पर नेपकिन का डिबबा हमेशा वहीं रखें यह जरूरत पढ़ने पर आपको भागडाओर से बचाएगा भी और कई परेसेहनियों से भी कहीं भी थोड़ा भी थेल गिर जाता है या आप जब छोंक लगाते हैं तो पेपर नेपकिन से आसपास पर उड़ा तेल साथ में ही पोंच दें इससे अप जमने वाली चित और चिप चिप की मिहनत से बच जाएंगे और सफाई भी साथ के साथ हो जाएगी कभी भी ताला हुआ खाना तुरंट पेपर नेपकिन पर नहीं रखें इनको किसी स्टील के बर्तन में भी निकालें उससे एक सट्रा तेल जो निकलेगा आप उसको काम में ले सकते हैं नीबुओं को लंबे समय तक काम में लेने और ताजा रखने के लिए उन पर नारियल का तेल लगा कर रखें वे लंबे समय तक चलेंगे मिर्ची को लंबे समय तक ताजा रखने के लिए उनके पीछे का हिसा निकाल दे मिर्ची ताजा रहेगी सारदियों में दही जमाने में बहुत परिशानी का सामना करना पड़ता है ऐसे में मिर्च की पीछे का हिसा जिसको बिट बोला जाता है दही जमते समय उसमें दाल दें इसमें बहुत आर्मी होती है दही बहुत ही अच्छा जमेगा बेजलर्स को खाना बनाने में और समान संभाल कर रखने में बहुत पेशनी आती है ऐसे में आप स्टॉर करने के लिए डिब्बे बना लें जिन में एक में सारी तरह की दालों के पेकेट, एक में मसालों के पेकेट, एक में नाच्टे का समान, एक में आता सूजी रख लें इससे समान फेला फेला नहीं राएगा और एक जगे पर ही आपको समान मिल जाएगा